हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे अपने चैनल PCMB DIGITAL GURUKUL पर। आज बच्चों हम लोग सीखेंगे इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 67 जो कि है 19th ऑफ December के लिए। तो आइए करते हैं। राइटिंग टास्क है ये हमें। The bar chart gives below show the diverse divorce rates, यानी कि तलाक का रेट दिखाता है two European countries. Blue is showing the Finland and orange is showing the Sweden. Mark देख the comparison right in graph, दोनों के बीच में कंपेयर करें। तो देखिए पहले ग्राफ क्या है दोस्तों, तो हमें नज़र आएगा कि हम धीरे धीरे देखते हैं कि अगर मान लीजिए ये फिनलैंड था तो सन 2011 में 2011 में फिनलैंड में डाइवोर्स रेट 35% था, जबकि करीब करीब 35% और, अ, स्वीडन में थोड़ा ज़्यादा था। और आप देखेंगे ये हमेशा ज़्यादा ही रहा है स्वीडन में, एक्सेप्ट यहाँ लास्ट में 2015 में सिर्फ ऐसा हुआ है कि कहाँ ज़्यादा हो गया है, फिनलैंड में ज़्यादा हो गया है स्वीडन से डाइवोर्स रेट। तो भाई इस ग्राफ पे पर ईयर हम लोग बात करने वाले हैं कि देखिए पहले जो स्वीडन का, अ, क्या कहते हैं, फिनलैंड का जो सिस्टम है उसके हिसाब से पहले ज़्यादा हुआ, फिर थोड़ा कम हुआ, फिर थोड़ा ज़्यादा, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा। ये तो स्वीडन का ग्राफ हो गया। और अगर अब हम बात कर लेते हैं कि, अ, इसका फिनलैंड का ग्राफ हुआ, स्वीडन का ग्राफ कैसे हुआ, तो स्वीडन का ऐसे हुआ, फिर नीचे, फिर नीचे, फिर नीचे। तो स्वीडन का धीरे धीरे बढ़ घट रहा है और फिनलैंड का रेशियो बढ़ रहा है, ठीक है। और नॉर्मली 40 से 50, 55 के बीच में रहा है। आइए अब इसके बारे में लिखते हैं क्या लिखना है दोस्तों। तो देखिए भाई यहाँ पर हमें ये पैराग्राफ दिया गया लिखने के लिए, तो इस पैराग्राफ में आप क्या लिखेंगे दोस्तों। <clears throat> तो इस पैराग्राफ में दोस्तों आप ये लिखेंगे कि given bar chart shows the divorce rate of European countries where blue denotes the Finland and red denote the Sweden. Of के बाद स्पेस दे दीजिएगा दोस्तों यहाँ पर। According to this chart, it's not chart दोस्तों, it's chart. Overall maximum divorce rate was observed in Sweden 2012, that is approximately 47 to 48%. And overall minimum divorce rate was observed in Finland in 2012, that is approximately 33%. Finland touches its maximum divorce rate in 2015, while minimum divorce rate, divorce rate of Finland was in 2012. Sweden touched its maximum divorce, divorce rate, not diverse दोस्तों, divorce rate in 2012, while minimum divorce rate of Sweden was in divorce rate of Sweden was in 2015. Comparing only red bars, क्योंकि स्वीडन के लिए तो फिर रेड ही देखना है हमें। Overall divorce rate of Finland is less than divorce rate in Sweden except in 2015, जब हमने दोनों बार्स को कंपेयर किया। यहाँ लिख देंगे डाइवोर्स। तो भी दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है, ये आप कंपैरिजन लिख देंगे तो आपका काम बन जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपको कोई भी हमारी तरफ से मदद चाहिए तो ज़रूर पूछें। थैंक यू दोस्तों।